तुम मूवी की शुरुआत में हम एक आदमी को मरा हुआ चूहा पकड़कर अपने साथ ले जाता हुआ देखते हैं और वह घर जाकर एक बाउल में चाय पत्ती और मरे हुए चूहे को लेकर एक कमरे में चला जाता है। अब उसका क्या करेगा ये हमें आगे पता चलेगा। इसके बाद सीन चेंज होता है आर्या नाम की लड़की पर जो अपनी कॉलेज में होती है और उसके पापा अर्थव उसे लेने आते हैं। अर्थव एक पायलट है। अब कर में घर जाते हुए अपने पापा से कहती है कि उसका ग्रुप पर जा रहा है और वह भी जाना चाहती है, पर अथर्व इसके लिए मना करता है क्योंकि ट्रिप पर लड़के भी आ रहे थे। लेकिन आर्या ट्रिप पर जाने की जिद करने लग जाती है और घर पर भी ये डिस्कशन चलता है कि आर्या ट्रिप जाएगी या नहीं। इसके बाद आर्या के कहने पर अथर्व मान तो जाता है कि तुम ट्रिप पर चली जाना, पर एक शर्त थी कि आर्या के सारे फ्रेंड्स के नंबर उसको देने होंगे और आर्या जहां जहां जाएगी उसको वहां की लाइव लोकेशन शेयर करनी होगी। तब आर्या पहले तो मना करती है कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं करने वाली, पर ट्रिप के कारण वह मान जाती है। फिर अर्थवा कहता है कि अभी ट्रिप पर जाने में काफ़ी समय है, तो जब तक हम साथ में अच्छा टाइम स्पेंड करने चलते हैं न अपने फार्म हाउस पर। और अगले दिन ये सब अपने फार्म हाउस की ओर निकल लेते हैं और अथर्व की फैमिली में आर्या की माँ पीना है और एक बेटा भी है अंश। अब रास्ते में इन्हें भूख लगती है तो ये सब ढाबे पर रुकते हैं जहाँ पर अर्थव सबके लिए पराठे मांगता है, पर यहाँ आर्या पराठे खाने से मना कर देती हैं क्योंकि पराठे बहुत ज़्यादा ऑयली थे। फिर अथर्व अपने लिए चाय लेने जाता है तो उनके पास दस रुपये चेंज नहीं होते। तभी वहाँ बैठा एक अनजान आदमी आता है जो अथर्व को दस रुपये देता है कि कभी कभी ऐसी सिचुएशन तो आती है, आप ये पैसे ले लीजिए। अथर्व भी बिना ज़्यादा सोच उसके पैसों से चाय ले लेता है और अपनी टेबल पर बैठ जाता है। थोड़ी देर बाद वह अनजान आदमी अथर्व की फैमिली के पास आता है और बातें करने लगता है। तब वह अपना नाम प्रताप बताता है। फिर प्रताप देखा है आर्या अपना पराठा नहीं खा रही है तो वह हंसते हुए कहता है कि यह तो अन्य का अपमान है, इसलिए वह आर्या को पराठा खाने के लिए कहता है, पर आर्या मना कर देती है। फिर प्रताप अपनी जेब से डिब्बी निकालता है और कहता है कि इसमें शक्कर है, अब तुम डिसाइड करो कि तुम ये शक्कर खाओगी या फिर पराठा। जिसके बाद आर्या शक्कर खा लेती है ताकि पराठा ना खाना पड़े। और आर्या की फैमिली को ये सब मजाक लग रहा था इसलिए वह बस हंस रहे थे। अब शक्कर खाते ही आर्या को अजीब सा महसूस होता है और फिर प्रताप आर्या को पराठा खाने के लिए भी कहता है। अब हम देखते हैं कि आर्या प्रताप की बात मान लेती हैं और वो पराठा पूरा खत्म भी कर देती है। आप पूरी फैमिली वहां से सीधा निकलती है। तभी आर्या के पास प्रताप दोबारा आता है और वो उसे बिस्किट देता है कि इसे फार्म हाउस पहुंचकर खा लेना। अब आर्या प्रताप की बात मान रही थी, जो कि बहुत ही अजीब बात थी क्योंकि आर्या तो अपनी फैमिली में से भी किसी की नहीं सुनती थी। अब इसके बाद फार्म हाउस पर पहुंचते ही आर्या सबसे पहले वह प्रताप का दिया बिस्कुट खा लेती है, यानी प्रताप ने आर्या पर कुछ ना कुछ तो जरूर किया है। फिर पूरी फैमिली अपने फार्म हाउस में एंजॉय करने लग जाती है और थोड़ी देर बाद आर्या की माँ बिना देखती है कि प्रताप तो उसके फार्म हाउस के बाहर खड़ा है, जो कि काफ़ी अजीब बात थी कि वह उनके पीछे यहाँ तक आ गया। अब बिना जल्दी से यह बात अथर्व को बताती है और अथर्व प्रताप से मिलने जाता है। तब प्रताप कहता है कि उसका फार्म हाउस भी यही पास में है और आते आते उसकी गाड़ी यही खराब हो गई और फ़ोन में ना तो नेटवर्क है और ना ही बैटरी, इसलिए वह अथर्व के फार्म हाउस का लैंडलाइन यूज़ करने के लिए पूछता है ताकि वह अपनी बेटी को हेल्प के लिए बुला सके। आधार को भी यह सब नॉर्मल लग रहा था, इसलिए वह अंदर बुला लेता है। फिर प्रताप लैंडलाइन से नंबर मिलता है पर फ़ोन तो लगता ही नहीं और प्रताप यहाँ बार बार आर्या को देखने में लगा था कि वह अभी है कहाँ। फिर आर्या स्विमिंग पूल से अपने रूम में जाने लगती है। तब प्रताप आर्या को अपने पास बुलाता है और यहाँ पर भी आर्या प्रताप की सारी बात मान रही थी और उसका अपने आप पर कंट्रोल ही नहीं था। यहाँ तक कि प्रताप आर्या के छोटे भाई अंश को भी डांट देता है, जैसे प्रताप इनके घर का सदस्य ही हो। अब बिना अर्थव से प्रताप को भेजने के लिए कहती है क्योंकि वह कंजन आदमी था जो उनके घर में घुस आया था और यह समय उनका फैमिली टाइम था। पर अथर्व कहता है कि थोड़ी देर की बात है, हम मदद ही तो कर रहे, प्रताप नाश्ता करके चला जाएगा। यहाँ प्रताप और आर्या को देखते हैं, जहाँ प्रताप के पूछने पर आर्या उसे सब कुछ बता देती है और यह सब लद्दाख ट्रिप जाने वाले हैं जिसके लिए उसके पापा मना कर रहे थे, लेकिन अब वह मान गए हैं। यानी आर्या प्रताप को काफ़ी सारी पर्सनल बातें बता दी थी। तब प्रताप कहता है कि तुम नहीं जाओगी और अब तो मेरे साथ मेरे घर चलोगी। तभी अंश आर्या पर एक बॉल गोल फेंकता है और ये देखकर प्रताप आर्या को कहता है इसको एक खींचकर मारो। तब आर्या ऐसा ही करती है और अंश के गाल पर चाटा लगा देती है, जिसके कारण अंश रोने होने लगता है और वहां अर्थव बिना आर्या को डांटे हैं कि अपने भाई को ऐसे कौन मारता है, ये तो मुझे अंकल ने कहा था। जिसके बाद अर्थव और बिना को प्रताप पे काफ़ी गुस्सा आता है, ये बाहरी आदमी यह सब कर रहा है। आप डिनर करते हुए प्रताप फिर से उनके पर्सनल मैटर में बोलने लग जाता है और अथर्व उसे चुप रहने के लिए कहता है। तब प्रताप कहता है कि मुझे तुम्हारी फैमिली के बारे में सब पता है और वह बताता है कि आर्या का एक बॉयफ्रेंड है, जिसे सुनकर अथर्व चौंक जाता है। फिर प्रताप आर्या से कहता है कि अपने बॉयफ्रेंड को फ़ोन लगाओ और सब ब्रेकअप कर लो, और अभी वैसा ही करती है और ये देखकर आर्या घर वाले डर जाते हैं कि क्या हुआ। तब अथर्व प्रताप को घर से निकल जाने के लिए कहता है, पर प्रताप कहता है कि मैं अब कहीं नहीं जाऊंगा। इसके बाद अर्थव प्रताप हाथ पढ़कर उसे निकलने लगता है। तब प्रताप आर्या को कहता है कि अपने घर वालों को मुझे बाहर निकलने से मना करो। ये सुनते आर्या वैसा ही करती है और प्रताप के लिए के लिए अपनी मम्मी पापा से ही लड़ जाती है, यहाँ तक कि वह अपने पापा को तो धक्का तक दे देती है कि अंकल कहीं नहीं जाएंगे। और ये देखकर समझ आ रहा था कि प्रताप ने आर्या को अपने वश में कर लिया है, जो वह इतना पागलों की तरह रिएक्ट कर रही थी। फिर प्रताप अर्थव को दिखाने के लिए आर्या से चाय पत्ती खाने के लिए कहता है और आर्या पूरी चाय पत्ती खा लेती है। सिर्फ प्रताप आर्या को जैसा जैसा करने के लिए कहता है आर्या वैसा वैसा ही करती जाती है, यानी कि प्रताप का तंत्र काफ़ी ज़्यादा मजबूत था जिसमें आर्या की सोचने की शक्ति ही चली गई थी और वह बस प्रताप की कठपुतली बन गई थी। और प्रताप आर्या से कहकर अपने पापा की चांटा लगवा देता है। फिर वह सबके फोन टुटवा देता है और लैंडलाइन की वायर भी निकलवा देता है और फिर आर्या से अपने पैर दबाने लगता है। इसके बाद प्रताप कहता है कि वह आर्या को अपने साथ ले जाना चाहता है, लेकिन अथर्व और बीना अब डर के मारे कहते हैं कि ऐसा मत करो। तब प्रताप कहता है कि आर्या को मेरे साथ भेजने के लिए मना जाओ, वरना मैं तो एक ऑर्डर देकर ही अपने साथ ले जा लूँगा। तुम्हारी परमिशन अभी इसलिए चाहिए ताकि फ्यूचर में आर्या के मन में अपनी फैमिली के लिए प्यार ना जाग जाए और मेरा वशीकरण ना टूट जाए, इसलिए जब तुम खुद से उसे भेजोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो ज़्यादा फिर वह कहता है कि बस तुम ये कह दो कि हम आर्या को मुझे अर्पण कर रहे हैं और मैं तुम सबको बिना कुछ किए आर्या के साथ चला जाऊंगा। ये सुनते ही अथर्व मना कर देता है कि अपनी बेटी को।